हेलो एवरीवन, Rekha Recipe में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तीन अलग अलग फ्लेवर की लस्सी की रेसिपी। बहुत ही इजी तरीके से मैं बताऊँगी। जब आप मेरे इस लस्सी का स्वाद चखेंगे तो आप बाकी सभी लस्सी को भूल जाएँगे। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर। इसको बनाने में आपको दो मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम केसर वाली लस्सी बनाएँगे। तो एक कप दही लेंगे, इसमें हम दो चम्मच चीनी डालेंगे। लस्सी का मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। नॉर्मल एक गिलास लस्सी के लिए दो चम्मच चीनी काफ़ी होता है। इसको ठीक से मिला लें। इसको तब तक फेंटते रहें जब तक चीनी अच्छे से दही में घुल ना जाए। चीनी के घुलते ही यहाँ पर आधा गिलास ठंडा पानी मिला देंगे और लस्सी को फिर से ठीक से फेंट लेंगे। लस्सी को आप जितना अच्छे से फेंटेंगे लस्सी उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। तो यहाँ पर मैंने इसको ठीक से मिला लिया है। चलिए अब लस्सी बनाते हैं। गिलास में हल्का गुनगुना दूध में एक चुटकी केसर डाल के पंद्रह मिनट के लिए रख दें। केसर वाला दूध तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले इसमें केसर वाला दूध डालेंगे। इसके बाद हमने जो लस्सी फेंट के रखी है वो डालेंगे। आराम से डाल दें गिलास में। और यहीं पर थोड़े से dry fruits को क्रश करके डाल दें। तो मैंने यहाँ पर पिस्ता और बादाम को क्रश कर लिया है। इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा और पिस्ता डाल दूँगी, इसे देखने में अच्छा लगेगा। और यहाँ पे हमारा ये केसर वाले लस्सी बन के तैयार है। बाज़ार में ये बहुत महँगा मिलता है, घर में बहुत आसानी से बन जाता है। अब हम masala lassi बनाएंगे। तो मैंने सेम बाउल में एक कप दही लिया। दही को मैंने पहले से फेंट के रखा हुआ है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक एक चौथाई चम्मच डालें, क्योंकि इस लस्सी में हमें चीनी और नमक दोनों डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर आधा चम्मच मैं इसमें चीनी डाल दूँगी, इससे जो लस्सी है उसका स्वाद बैलेंस होगा। और यहीं पर मैं थोड़ा सा jaljira powder यूज कर रही हूँ। अगर आपके पास jaljira powder नहीं है, इसके जगह पर आप जीरा का पाउडर आधा चम्मच डाल दें। मिला दें ठीक से, लस्सी को ठीक से फेंटें। और फिर से जैसे ही चीनी अच्छे से डिजॉल्व हो जाए इसमें आधा गिलास ठंडा पानी डालेंगे। ठीक से मिला दें। ठंडा पानी की जगह पर आप यहाँ पर ice cube भी यूज कर सकते हैं। इसको मिला दें। लस्सी को तब तक मिलाते रहें जब तक लस्सी में अच्छे से झाग न दिखने लगे। इससे लस्सी का स्वाद अच्छा आता है। यहाँ पे masala lassi बन के तैयार है। थोड़ा सा जीरा पाउडर ऊपर से छिड़क दें, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर छिड़क दें अगर मसाला पसंद करते हैं तो। सेम बाउल में एक कप दही लेंगे और इसमें दो चम्मच चीनी डालेंगे और चीनी को ठीक से डिजॉल्व होने तक अच्छे से फेंट लेंगे। ये सबसे इजी वाला तरीका है। ये बच्चों के लिए लस्सी होता है, ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। आप चाहे तो इसमें अपना मनपसंद का कोई फ्लेवर डाल सकते हैं।
अब इसको हम गिलास में डालेंगे। तो इसको गिलास, लस्सी को गिलास में डालने के बाद इसमें हम ice cube डालेंगे। तो यहाँ पर लस्सी डाल दें, उसके बाद इसमें ice cube डाल दें और इसके ऊपर से दो चम्मच मलाई रख दें। इस तरीके से ये लस्सी गाढ़ा बनता है और इसके ऊपर से मलाई सर्व किया जाता है। ऊपर से मैं एक बादाम का ऐसे पीस रख देती हूँ, इसे देखने में अच्छा लगेगा। ये बस ऑप्शनल है और ये लस्सी बच्चों को बहुत पसंद आता है। आप अपने बच्चों को दें, उसको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पर हमने तीन तरह का लस्सी बनाया। आपने देखा कितना आसान तरीके से बनाया, बहुत ही आसान है बनाना और घर के सामान से ही बनाया, बाज़ार से कुछ भी लाने का आपको नहीं है। तो इस फेस्टिवल में आप इसको ज़रूर ट्राई करें, इस लस्सी को ठंडा ठंडा सर्व करें, ये आपको बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके हमें ये ज़रूर बताएं कि आपका फेवरेट लस्सी कौन सा है।